अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग को Urdu की चौथी जमात सबक बारह में दिए गए सवालों के जवाबात और खाली जगह को बताने जा रही हूँ। सबक बारह में में है जंगल की आग। ये मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ किस तरह से जंगल में आग लग जाती है और सारे जानवर परेशान रहते हैं और सब जानवर मिलकर इकट्ठे होकर शेर के पास जाते हैं, लेकिन शेर के पास भी कोई तरकीब नहीं होती है। फिर हिरन ने सबको मशवरा देता है कि हम अल्लाह से फ़रियाद करेंगे तो हमारी फ़रियाद ज़रूर अल्लाह ताला सुनेंगे और इस मुसीबत से हमें निजात मिल जाएगी। और सब जानवर मिलकर अल्लाह ताला से फ़रियाद करते हैं। अल्लाह ताला उसकी फ़रियाद को कबूल करता है और बारिश हो जाती है और जंगल की आग बुझ जाती है। ये सबक मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। अब आगे देखेंगे हम। मंदरजा ज़ैल सवालात के जवाबात लिखे। यहाँ कुछ सवाल दिए गए हैं, उसका हमें जवाब लिखना है। जंगल के जानवर क्यों परेशान थे? जवाब, जंगल में आग लगने की वजह से जंगल के जानवर परेशान थे। सवाल नंबर टू, जानवरों ने शेर से क्या कहा? जवाब, जानवरों ने शेर से कहा, जंगल में आग लग गई है और आग लगने से हम सब जानवरों को ख़तरा है, हो सकता है, इसलिए आप आग से बचने की कोई तरकीब सोचें और हमें बताएँ। सवाल नंबर थ्री है, हिरन ने मुसीबत के वक्त किसे याद करने का मशवरा दिया? जवाब, हिरन ने मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला को याद करने का मशवरा दिया। हिरन ने मुसीबत मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला को याद करने का मशवरा दिया। सवाल नंबर फोर है, आग, जंगल की आग किस तरह बुझी? जंगल की आग किस तरह बुझी? जवाब, जानवरों ने अल्लाह ताला को याद करने लगे और फरियाद किया, तभी आसमान पर काले बादल घिर आए और देखते ही देखते ज़ोरों की बारिश होने लगी और जंगल की आग बुझ गई। अल्लाह ताला जानवरों की फरियाद को कबूल किया और बारिश हुई, जंगल की आग बुझ गई। अब आगे है, मुनासिब लफ्ज़ छांट कर खाली जगह में भरे। यहाँ खाली जगह दी गई है और यहाँ लफ्ज़ दिए गए हैं, इसमें जो मुनासिब लफ्ज़ है, जो सही लफ्ज़ है, उसे हमें लिखना है।
एक जंगल में खाली जगह लग गई थी। एक जंगल में यहाँ खाली जगह है, था, लग गई थी। यहाँ से हमें अल्फाज छांट कर लिखना है, आग या जाग। तो यहाँ आग होगा तो यहाँ हम आग लिखेंगे। एक जंगल में आग लग गई थी। अब दूसरा है, सभी जानवर इकट्ठे होकर या फिर खाली जगह है के पास गए। अब यहाँ शेर के पास गए या बंदर के पास गए? तो यहाँ हम लिखेंगे शेर। शेर के पास गए। सब जान, सभी जानवर इकट्ठे होकर शेर के पास गए। अब तीसरा है, हिरन के मशवरे पर सभी अल्लाह से या खाली जगह है करने लगे। क्या करने लगे? दरबार करने लगे या फरियाद करने लगे? तो यहाँ होगा फरियाद। यहाँ हम फरियाद लिखेंगे। हिरन के मशवरे पर सभी अल्लाह ताला से फरियाद करने लगे। अब आगे है, वह अपने बंदों को कभी खाली जगह नहीं करता। क्या नहीं करता? माखूद या नाखुश? तो नाखुश होगा। यहाँ क्या होगा सही अल्फाज? नाखुश। वह अपने बंदों को कभी नाखुश नहीं करता। इस तरह से हम अल्फा, इस तरह से हम अल्फाज को लिखेंगे और जुमला को मुकम्मल करेंगे। सबको अच्छे से अपने नोटबुक पे नोट कर लेना और याद कर लेना। खुदा हाफिज़।